नश्कार दोस्तों और आज किस वीडियो में बात करने जा रहा हैं वीवो X21 के बारे में जी हां दोस्तों ये इंडिया का पहला फोन है जहां पे आपको under the display fingerprint sensor मिल रहा है और उसे के साथ साथ यहां पे आपको fun touch OS मिलता है जिसमें बहुत सारे ऐसे hidden tricks हैं ऐसे hidden tips हैं जिसे तो सबसे पहला ट्रेक है दोस्तो इसका जो अंडर डिस्पेर फिंगर पिंगर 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 पिंशर जैसे काम करता है तो आपको एक अनिमेशन दिखता है और वो एनिमेशन दोस्तो तीन टाइप के हैं और तीनो एक से बढ़कर एक है अभी फिलाल के लिए तो यहाँ पे तीन है आगे अपडेट में और आएंगे बट अगर आपको इन तीनो में से अगर चेंजर करना है तो आपको सेटिंग्स में जा करके इसका जो फिंगर आपके रिसेंट अप्स में आप गैल्वी खोल कर रखते हो नेट्फिक्स में कोई वीडियो है आप खोल कर रखते हो तो ऐसे में दोस्तों आप नहीं चाहोगे कि जब आप रिसेंट अप्रिकेशन को दिखारो और आपका दोस बगल में हो तो वहाँ पर उसे यह ना पता अपको ब्लर दिखाई देंगी तीसरी सेटिंग में दोस्तों आपको मोर्ड शेटिंग्स के अंदर मिल जाएगी जो है फेस ब्यूटी फॉर वीडियो कॉल्स जी हाँ अगर कोई भी आप है जहां पर यह सपोर्ट करता है जैसे की वाटसाप हो गया तो आप जब वहाँ प है वो सॉफ दिखती है आपके तोड़ी अच्छी दिखती है तो वह सारे फीचर दोस्तों आपको यहां पर वीडियो कॉल करते समय मिल जाएंगे चौता फीचर है दोस्तों डिय लेने का और यह भी आपको मोर्ड शेटिंग्स के अंदर मिल जाएगा अब दिय लेने के जरूत नहीं है बस इस ओप्षिन को अन करो जितनी पोटोस है वीडियोस है उसको डेरेक्ली अपने वीवो एक्स्वेटीवन से स्ट्रीम कर लो अब दुस्तों जो पांचवा ट्रिक है वो मुझे बहुत पसंद आया और यहां पे आपको इस फोन पे एक एप मिलता है जिस आपको इस सेटिंग की मदद ले सकते हैं नेक्स फीचर दोस्तों फ्लैशनाइट नोटिफिकेशन और यह पीचर मुझे सबसे पहले आइफोन में मिला था और उसके बाद मैंने बहुत थर्ट-बार्डी अप्स यूज किये थे जहां पर आपको जो कॉल आते हैं और सेटिंग्स में जाकर के उसका ऑप्शन मिल जाएंगा फ्लैश्ट नोटिफिकेशन के और जबाव उस कॉन कर देंगे कोई भी इंकमिंग कॉल हो मेसेज़ यह जो छोटा सब फ्लैश्लाइट है वह आपको नोटिफाई करने में मदद करेगा और देख में बहुत कूल लग थोड़े बहुत नोटिफिकेशन आप यहां लगा ले और वो दोस्तों जो ऑप्शन है वो आपको मिलेगा लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन एंड वालपेबर सेटिंग्स के अंदर यहां पर अप्शन है और यहां पर सेटिंग्स में खुद लिखा गया है कि 10% जाधा आपकी अब भड़ते हैं दोस्तों नेच्स्ट ट्रिक की तरफ और इस फोन में आपको सिर्फ अंदर डिस्प्ले फिंगर्प्रिंट सेंसर ही नहीं बलकि एक आयार कमरा में मिलता है जिससे आपको फास्ट फेस अनलॉक मिल रहा है तो ऐसे में आप फास्ट फेस अनलॉक से या फि जाएगा कि आपको फेस अथेंटिकेशन या फिंगर्प्रिंट अथेंटिकेशन यूज़ करना है जैसे एक विक टिप में बताना चाहता हूं कि चाहे आपको इस फोन में अंदर डिस्प्ले फिंगर्रिंट सेंसर मिल रहा है बट फिर भी यह थर्ड पार्टी आप से शिक लॉंग टाप करते हैं और वह एप रियरेंजिंग मोर में होता है तो जितनी भी आपस जो आप क्लोनिंग सपोर्ट करता आपको वह आप क्लोन करने का ऑप्शन भही मिल जाएगा आपको सेटिंग्स में जाने की जरुद नहीं पड़ेगी तो बहुत ही टाइम सेविंग औ आते हैं दोस्तों आप दस्वे पॉइंट पे और यह है वाइफाई होटसपोट से रिलेटेड तो वाइफाई होटसपोर्ट तो हर अंड्रोड फोन में होता है लेकिन वीव एक पोन कनेक्ट करना चाहते हुए आर्ट पोन मतलब बता सकते हो कि दो से ज्यादा डिवाइसे यहां पे मेरे होटसपोर से कनेक्ट ना हो और इचनेवरी डिवाइस के आप डेटा कंट्रोल भी कर पाऊँगे तो अगर आपका फ्रेंड आपसे बोल रहा है यार मुझे थोड़ी से वाटसप फोटो सेंड करने है तो आप हाँ पर देख सकते हो कि सरे थोड़ी से वाटस रिलेटे तो लांचर में दोस्तों आपको आईफोन स्टायल स्प्रिंग बो लांचर मिलता है ज़ predecessor के सारे वाब इक पेज में होते हैं तो इस पेज करेंज़ कर सकते हैं और मुझे सारे के ट्रांजिशंस बहुत ऑसंद आता है ता आपको अपने होम स्पीन पे लांग टर करना अपने laptop या desktop पे जी यह दोस्तों यह फोन मीरा का सपोर्ट करता है और आप अपने Windows 10 laptop पे यह desktop पे आप इसे वारलेस्टी कास्क कर सकते हो और जो भी आप अपने सब्सक्राइब करता है तो आप अपने फोन को जैसी टेबल से उठाएंगे और उसके बाद यहां पर आपके फेस को देख करके उनलॉक कर देगा तो कहीं टच नहीं करना है बहुत सीमलेस हो जाता है और यह दोस्तों आपको ऑप्शन सेटिंग्स के अंदर स्मार्ट मोशन पे मिल जाएंगे अदृ स्मार्ट मोशन में एक और इंटरेसिंगince फीचर जिसका नाम है स्मार्ट कॉल और सम्मिज ठीक आप कन्टक बुक में किसी का कंयरें तेखक देखने हैं अपिर मेसेज्स का में किसी का मेसेज पड़ाह CL ता मन करें आपको मन करये कि आप बंदे को कॉल लगा लगालेते हैं और ऐसे मेशेच वे आपको मेसेच बढ़ते हुए Words अपने फोन को अपने कान के पास लेकर आना और वो कॉल आटमाटिकली लग जाएगी तो फिर वो वस्वाटस अपर फिस्वुक रेसे अगर आप केल कर तो आपको नोटिफिकेशन ने मिलेंगे तो ऐसे में आप किसी भी स्पेसिफिक आप को आपको बस पूल डाउन करना है इसके Recent Menu में या फिर इसके control center में और वो memory में lock हो जाएगा तो कभी भी आप memory clear करते हो तो जितने भी selected apps हैं वो memory में रहेंगे अब next trick है दोस्तो smart click का और smart click क्या करता है कि आप जब अपने vivo phone के lock screen पे volume down button को press and hold कर रहेंगे तो different actions आप उसे assign कर पाएंगे और ये दोस्तो settings के अंदर आपको directly as smart click मिल जाता है तो मैं तो क्या करता हूँ कि volume down button पे open camera का setting रहता हूँ और जबी मुझे कुछ जल्दी से photos लेनी होती है तो मैं इस proper smart click option है उसका use करता हूँ अगला trick भी दोस्तो थोड़ा smart है जिसका नाम है smart split और यहां पे आप जुटने भी apps उसको multitasking करने के लिए split कर पाएंगे और यह दोस्तों आपको settings में मिल जाएगा जिसको enable करने के पाँ जहां पे यह app support करता है जैसे कि google map हो गया Gmail हो गया तो आपको पस 3 जो फिंगर सो उसको उपर से नीचे swipe करना है और फिर वहां पे आपको split screen mode मोड मिल जाएगा multitasking करने के लिए आजकल नौच वाले phones में iPhone X like gesture navigation आया था वह बहुत फेमस हो रखा है वह आपको Vivo V9 में मिल जाएगी तो setting में जाकर करके जब आप system navigation में जाएगे तो आपको आपको option मिल जाएगा navigation gestures जिसको on करने के बाद आपको यहाँ पर iPhone X like navigation gestures मिल जाएगे तो इससे दोस्तों आपको screen का पूरा real estate भी मिलता है और at the same time आगर आप चाहे तो आपको iPhone X like gesture navigation भी मिल जाता है अगला feature है दोस्तों S capture का और आप इस particular feature की मदद से different kind of screenshots ले सकते हैं अपने X21 पे तो यह option दोस्तों आपको control center के अंदर मिल जाता है as S capture itself और उसके बाद में आपको option मिल जाता है इसे long screenshot, record screen, rectangular या फिर funny screenshot तो बाकी के तीन तू ठीक है पर funny screenshot में दोस्तों आप अपने पसंद के design में directly screenshot ले पाएंगे और फिर वो same to same gallery में भी save हो जाएगा आपको बाद में editing करने की कोई जरुरत नहीं पड़ेगी परते दोस्तों next feature के तरफ जिसका नाम है Air Unlock अब समझ लीजाए आ अपने फोन पे ना ही कोई password रखने हो ना कोई pin रख रहे हो तो ऐसे में आप Air Unlock feature से अपने फोन को टच भी नहीं करना है जैसी वो lock screen पर आफ आपको अपने हाथ उसके proximity sensor के आगे से वेप करना है और वो phone दोस्तों unlock हो जाएगा तो थोड़ा सा security issue है बट अगर आप जानते इसको एड करना है मैंवली तो यहां पर जैसी आप किसी गेम को आड करेंगे तो आपको different options मिल जाएंगे जिससे किया background calls को जपने आप रजेक्त कर सकते हो आपके जितने भी floating previews आएंगे वो डिसेवल हो जाएंगे Wi-Fi से हमेशा connected रहेगा और उसके आपको different touch है वो भी पर भी बहुत अच्छा लगा और अगर आपको यह सारे tricks tips पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को शेर ज़रूर करना WhatsApp पे Facebook पे अगर आपने अभी तक हमें Instagram पर फॉलो नहीं किया तो आपको इस वीडियो नीचे हमारे Instagram और चितने भी social links है वो भी मिल जाएंगे तो उसे क्लिक करो और हमें हर social network पे follow करो तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो के इतना ही और अपने अगले इंट्रस्टिंग वीडियो में आप सभी से मिलनी के आशा रखते हुए गड़ बाई